हाय, आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ बहुत ही क्रीमी और tasty overnight oats chia seeds recipe जो कि मीठी नहीं है, सॉल्टेड है, सेवरी है, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। Breakfast के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। इसको आप फटाफट बना लेंगे और ये आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। अगर आप डेली मीठे oats खाकर बोर हो गए हैं तो इसको आपको ट्राई करना चाहिए। ये रेसिपी मैंने करीब एक दो साल पहले भी शेयर करी है salted oats की रेसिपी, बट थोड़ा सा डिफरेंट वे में अभी मैंने इसको बताया है। तो अभी आइए फटाफट इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी में कितनी कैलोरीज हैं, न्यूट्रिशनल इन्फो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहां पे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने chia seeds ली हैं 10 ग्राम और फिर मैंने इंस्टेंट oats लिए हैं। अगर आप चाहो तो रोल्ड oats भी यूज़ कर सकते हो और ये मैंने करीब 25 ग्राम के आसपास लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है low fat curd, ये भी मैंने करीब 130 ग्राम के आसपास लिया है। आप 100 टू 150 ग्राम तक यूज़ कर सकते हो। और ये अगर आपको वेगिंग स्केल चाहिए जिस पर कि मैंने वज़न किया ingredients, तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, मैं उसके लिंक वहाँ पे मेंशन कर दूँगी। तो अभी सारी चीज़ें हम एक बाउल में डालेंगे और उसके बाद इसमें करीब आधा कप तक हमें पानी डालना है और थोड़ा सा नमक, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, आप इसको बस कवर करके और फ्रिज में ओवरनाइट के लिए रख दें। अगर आप ये रेसिपी ठंडियों में बना रहे हैं तो आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। और इसको आप अगर रात भर रखेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया सोक्ड हो जाते हैं chia seeds और oats, और ईज़िली आप इसको सुबह खा सकते हैं। ये बच्चों को भी आप दे सकते हैं Breakfast में। और इसको ना अभी ढकने के बाद आप जब फ्रिज में रख देंगे तो अगर आप चाहें तो रात में ही इसका प्रिपेयर कर सकते हैं, जो भी आगे का प्रोसेस है वो। बट मैंने मॉर्निंग में बस थोड़ी-थोड़ी सी चीज़ें ली है, जैसे कि एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसके बाद हरी मिर्च डाली है मैंने, थोड़ा सा 1 से 2 चम्मच चॉप गाजर लेना है आपको और Curry leaves लेनी है, थोड़ा सा मैंने sweet corn ऐड किया है और मैंने थोड़े काजू ऐड किए हैं और थोड़े से मैंने roasted peanuts ऐड किए हैं। तो अगर आप चाहो ना तो इसमें आप बिना तड़का लगाए भी, जैसे कि प्याज, खीरा, टमाटर ये चॉप्ड करके और हरी मिर्च भी डालकर खा सकते हो, या फिर इस तरीके से अपने मनपसंद की जो भी आप अपनी सब्जियां आपके पास अवेलेबल हो या जो आपको पसंद हो उसको आप अच्छे से स्टर फ्राई कर लेना, अच्छे से कुक्ड कर लेना और इसके बाद oats में ऊपर से डाल देना और आप इसको खाना। बिलीव मी, आपको ये oats की रेसिपी काफ़ी पसंद आएगी। तो यहाँ पे सब्जियों को मैंने अच्छे से कुक कर लिया है और ये मैंने ओवरनाइट फ्रिज में रखे थे oats और chia seeds को।
उसमें हमें आधी जो हमने सब्जियाँ फ्राइड की है ना स्टर फ्राई, उनको ऐड करना है, आधा ऐड अभी नहीं करना है। तो हाफ ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं कि oats और chia seeds भी काफ़ी अच्छे से मतलब कि सोक्ड हो चुकी हैं। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसको खा सकते हैं। बट जो आधी बची हुई सब्जियाँ हैं ना, उसको ऊपर से गार्निश किया है मैंने और इन्जॉय। आई रियली होप आपको ये आज का easy to prepare oats recipe पसंद आई होगी, जिसे आप डेफिनेटली अपने weight loss diet में इंक्लूड कर सकते हैं। Breakfast के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप इसको ट्राई करके अपने फीडबैक भी शेयर कर सकते हैं मेरे साथ। और आप कैसी रेसिपी चाहते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। मैं ट्राई करूँगी कि आपकी पसंद की रेसिपी, आप जैसी रेसिपी चाहते हो मैं वो अपने आने वाले वीडियोस में शेयर करूँ। अगर आपने मुझे मेरे इंस्टाग्राम पेज पर फॉलो नहीं किया है तो आप वहाँ मुझे फॉलो कर लें। वहाँ पर मैं डेली शॉर्ट रेसिपीज़ डालती हूँ। At the rate learn Lively मेरी आईडी है। और बस मैं आपको जल्द मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then eat happy and stay happy. Bye bye, take care.